Hello friends, welcome back. कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो प्यारे विद्यार्थियों, कक्षा नौ विज्ञान विषय के तहत हमने शुरू किया था आपका अध्याय नंबर सात, जीवों में विविधता। उसके पार्ट वन के तहत हमने वर्गीकरण क्या होता है और जीवों के वर्गीकरण की जो पांच मेन बड़ी कैटेगरी है उनको हमने बहुत अच्छे से पढ़ा था। यदि आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो उसके लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। आज हमारा चैप्टर का पार्ट टू है, जिसमें हम प्लांटी जगत, जिसे हम padap jagat भी कहते हैं या वनस्पति जगत भी कहते हैं, प्लांटी जगत क्या होता है और इसके जो अलग-अलग वर्गीकरण के अंदर जो अलग-अलग भाग है, जिसमें थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म, ये जो प्लांटी जगत को हमने पांच भागों के अंदर वर्गीकृत किया है, इन सभी के बारे में हम बहुत डिटेल में जानकारी प्राप्त करेंगे कि आखिर ये क्या होते हैं और इस वर्ग के पादपों की विशेषताएं क्या होती हैं। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। हम बात कर रहे हैं आज, वो है प्लांटी जगत के जीवों का वर्गीकरण, यानी padap jagat के जीवों का वर्गीकरण। तो जो प्लांटी जगत के जीव है उनको निम्न आधार पर वर्गीकृत किया गया है। उनके वर्गीकरण का आधार क्या है, पहले हम उस बात को समझते हैं कि हमने प्लांटी जगत, जिसे हम कह रहे हैं padap jagat या फिर आपका वनस्पति जगत, उसको हम किस आधार पर वर्गीकृत कर रहे हैं, उन आधारों के बारे में पहले हम जानते हैं। तो देखें, आधार का जो पहला बिंदु है वो है पादप शरीर के प्रमुख घटक। पादप शरीर के जो प्रमुख घटक हैं, क्या वो पूर्ण रूप से विकसित है और पूर्ण रूप से विभेदित है अथवा नहीं है। विभेदित का मतलब है कि क्या उनको टुकड़ों के अंदर बांटा जा सकता है या नहीं बांटा जा सकता। विभेदन का मतलब क्या होता है? विभेदन का मतलब होता है टूटना, है ना। विभेदन का मतलब होता है टूटना। तो पहला वर्गीकरण का आधार क्या है कि पादप शरीर के जो प्रमुख घटक हैं, क्या वो पूर्ण रूप से विकसित और विभेदित है अथवा नहीं है। दूसरा, दूसरा जो आधार है वो है कि पादप शरीर में जल और अन्य पदार्थों के संवहन करने वाले, जल और अन्य पदार्थों का संवहन करने वाले जो विशिष्ट ऊतक है, जिन्हें हम संवहन ऊतक कह सकते हैं, क्या वो मौजूद है अथवा नहीं है। दूसरा आधार क्या है कि पादपों के अंदर जल और अन्य पोषक पदार्थों को एक भाग से दूसरे भाग में लेकर जाने वाले विशिष्ट ऊतक, जिन्हें हम संवहन ऊतक कह सकते हैं, क्या वो संवहन ऊतक मौजूद है या नहीं मौजूद है। तो दूसरा आधार ये हो गया संवहन ऊतक की उपस्थिति, कि वो मौजूद है अथवा नहीं है।
तीसरा आधार है कि पौधों के अंदर बीज को धारण करने की क्षमता है अथवा नहीं, यानी पौधे बीज पैदा कर सकते हैं अथवा नहीं कर सकते हैं। तीसरा आधार क्या है? तीसरा आधार है कि जो पौधे हैं वो बीज पैदा कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। अगला है कि पौधों में बीज धारण की यदि क्षमता है तो फिर जो बीज है वो फल के अंदर विकसित है अथवा फल के बाहर विकसित है। यदि पौधों के अंदर बीज धारण की क्षमता है तो अगली शर्त हमने जोड़ दी कि जो बीज है क्या वो फल के अंदर विकसित होता है अथवा फल के बाहर विकसित होता है। ये प्रमुख चार आधार है जिसके आधार पर हमने क्या किया है, प्लांटी जगत यानी padap jagat ka vargikaran किया है। तो ये चार बातें आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है। पहली कि पादप शरीर के प्रमुख घटक या जो प्रमुख भाग है क्या वो पूर्ण रूप से विकसित है अथवा नहीं है। पहला आधार, पादप शरीर के प्रमुख जो घटक हैं वो पूर्ण रूप से विकसित है अथवा नहीं है। दूसरा स्तर कि पादप के अंदर संवहन ऊतक मौजूद है या नहीं है। तीसरा आधार कि पादप में बीज धारण की क्षमता है अथवा नहीं है। चौथा आधार कि यदि बीज धारण की क्षमता है तो जो बीज है वो पादप के अंदर विकसित हो रहा है यानी फल के अंदर विकसित हो रहा है अथवा फल के बाहर विकसित हो रहा है। ये प्रमुख चार आधार है जिनके आधार पर हमने padap jagat ka vargikaran किया है। ठीक, देखें आपके सामने प्लांटी जगत की जो जीव हैं उनको हमने मुख्यतः पांच कैटेगरी के अंदर बांटा है। कितनी कैटेगरी में? पांच कैटेगरी के अंदर बांटा है। पहला है थैलोफाइटा समूह। अभी केवल आप नाम याद रखेंगे कि जो ऊपर हमने अभी आधार पढ़े हैं उन चार आधारों को ध्यान में रखते हुए हमने उन चार आधारों को ध्यान में रखते हुए padap jagat को मुख्य पांच कैटेगरी के अंदर बांटा है। पहला है थैलोफाइटा समूह के पादप, दूसरा ब्रायोफाइटा समूह के पादप, तीसरा टेरिडोफाइटा समूह के पादप, चौथा जिम्नोस्पर्म समूह के पादप और पांचवा एंजियोस्पर्म समूह के पादप। ये पांच नाम आपको याद रखने हैं: Thallophyta, Bryophyta, Pteridophyta, Thallophyta, Bryophyta, Pteridophyta, gymnosperm और एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। ये पांच भागों पर या पांच वर्गों के अंदर हमने padap jagat को क्या किया है, वर्गीकृत किया है। देखिए आपके सामने एक चार्ट भी दिया हुआ है, बहुत अच्छा चार्ट दिया हुआ है कि padap jagat को हमने मेनली दो बड़ी कैटेगरी में बांटा है, एक अपुष्पोद्भिद और दूसरा पुष्पोद्भिद। अपुष्पोद, अ उपसर्ग का मतलब होता है नहीं, क्या होता है? नहीं, यानी जिसमें पुष्प का विकास नहीं होता है, और पुष्पोद्भिद जिसमें पुष्प का विकास होता है।
padap jagat को हमने दो बड़ी कैटेगरी में बांटा है। पहले किसके आधार पर? पुष्प के आधार पर। एक है अपुष्पोद्भिद और दूसरा है पुष्पोद्भिद। अउपसर्ग का मतलब क्या होता है? नहीं, यानी कि जिनमें पुष्प नहीं लगते, और पुष्पोद्भिद का मतलब वे पादप जिनमें पुष्प लगते हैं। तो जिनमें पुष्प नहीं लगते उसमें तीन शामिल हैं, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा। इनमें पुष्प नहीं लगते हैं, ठीक है, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा। अब थैलोफाइटा को हमने फिर से तीन भागों में बांटा है, शैवाल, कवक और जीवाणु, एल्गी, फंगी और बैक्टीरिया। एल्गी, फंगी और बैक्टीरिया, शैवाल, कवक और जीवाणु। फिर जो पुष्प वाले पादप हैं उस श्रेणी में हमने दो भाग फिर से किए हैं, एक नग्न बीजी और दूसरे आवर्त बीजी। नग्न बीजी का मतलब है कि जिसमें जो बीज है वो खुला पाया जाता है, और आवर्त बीजी के अंदर जो बीज है वो एक बीजपत्री अथवा द्विबीजपत्री, यानी एक खंड के रूप में अथवा द्विखंड के रूप में पाया जाता है। तो एक बीजपत्री जिसमें केवल एक बीजपत्र के रूप में बीज होता है, और दूसरा होता है द्विबीजपत्री। द्विबीजपत्री की यदि मैं बात करूं, जैसे आपने देखा होगा चना, जैसे चना ऐसा होता है, चने को यदि हम यहाँ से काटेंगे तो ये दो समान भागों में क्या होगा, विभाजित होगा। इसे हम कहेंगे द्विबीजपत्री। क्या कहेंगे? द्विबीजपत्री। जैसे मैंने कहा सरसों का बीज, क्या सरसों के बीज को आप दो भागों में तोड़ सकते हो जो दोनों भाग एक समान हो? ऐसा जरूरी नहीं होता है। तो हमने padap jagat को दो बड़ी कैटेगरी में बांटा, अपुष्पोद्भिद और पुष्पोद्भिद। अपुष्पोद्भिद जिसमें पुष्प नहीं लगते, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा। थैलोफाइटा को फिर से तीन कैटेगरी में बांटा, शैवाल, कवक और जीवाणु। फिर पुष्पोद्भिद, पुष्पोद्भिद में एंजियोस्पर्म और आपका एंगियोस्पर्म, ठीक है, एक है आपका जिम्नोस्पर्म और एक है आपका एंजियोस्पर्म। पुष्पोद्भिद जिसमें पुष्प लगते हैं उसको हमने दो कैटेगरी में बांटा, एक जिम्नोस्पर्म और एक एंजियोस्पर्म। जिम्नोस्पर्म के अंदर जो बीज हैं वो कैसे होते हैं, नग्न अवस्था में, खुली अवस्था में पाए जाते हैं। वही आवर्त बीजी, आवर्त बीजी के अंदर जो बीज हैं वो किसी छिलके के अंदर पाए जाते हैं। उसको हमने फिर से दो कैटेगरी में बांटा, एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री। देखें आगे, अगला वर्गीकरण का चार्ट एक बार फिर से दिया हुआ है। यहां पर भी हमने कुछ अलग तरीके से क्या किया है, padap jagat को बांटा है। देखें, padap jagat का सबसे पहले हमने वर्गीकरण किस आधार पर किया है, वो किया है बिना padap शरीर बिना विभेदन के, जिसमें विभेदन यानी कि विभेदन का मतलब है कि उसको हम दो भागों के अंदर बांट नहीं सकते हैं, तो वो कौन सा है, थैलोफाइटा। थैलोफाइटा वर्ग के जो पादप है उनके शरीर को हम दो समान भागों के अंदर विभेदित नहीं कर सकते। विभेदन का मतलब है वही विभाजन, बंटवारा।
यानी कि ऐसे पादप जिनके शरीर को हम दो समान भागों में विभेदित नहीं कर सकते, तो वो कौन सा है? थैलोफाइटा समूह के पादप। फिर हमने यहाँ पर दूसरी कैटेगरी ली है बिना संवहनी ऊतक के और संवहनी ऊतक के पादप। बिना संवहनी ऊतक का मतलब ऐसे पादप जिनमें जल और खनिज लवणों को ले जाने के लिए कोई विशिष्ट ऊतक नहीं होते हैं, तो वो कौन सा है? ब्रायोफाइटा वर्ग। इसमें जल और खनिज लवणों को पादप के विभिन्न भागों में ले जाने के लिए अलग से कोई संवहनी ऊतक नहीं होते हैं। फिर संवहनी ऊतक वाले पादप, इसमें हमने दो कैटेगरी बांटी, एक बीज रहित जो बीज पैदा नहीं करते, दूसरे बीज उत्पादित करने वाले जो बीज पैदा करते हैं। तो बीज रहित कौन से हो गए? टेरिडोफाइटा, जो बीज करने की क्षमता जिनमें नहीं होती है। फिर है बीज उत्पादित करने वाले, उनको हम क्या कहेंगे? फेनरोगेम। फेनरोगेम को फिर से दो भागों में बांटा, नग्न बीजी, जिनके बीज नग्न खुली अवस्था में पाए जाते हैं वो होते हैं जिम्नोस्पर्म, और फलों में बंद बीज वाले वो कौन से होते हैं? एंजियोस्पर्म। एंजियोस्पर्म को फिर से दो भागों में बांटा, दो बीज पत्र वाले बीज और फलों में बंद बीज। तो दो बीज पत्र वाले बीज क्या कहलाएंगे? द्विबीजपत्री। और फलों में बंद बीज वाले जो पादप है वो क्या कहलाएंगे? एक बीजपत्री कहलाएंगे। तो ये वर्गीकरण का दूसरा हमने चार्ट समझा है। उम्मीद करता हूं दोनों चार्ट आपको मोटे मोटे तौर पर अच्छे समझ में आ गए होंगे। अब बात करते हैं बारी बारी से प्रत्येक वर्ग की। तो सबसे पहला जो वर्ग है वो है हमारा थैलोफाइटा वर्ग। क्या है? थैलोफाइटा वर्ग। देखें, पहली जो इसकी विशेषता है सबसे महत्वपूर्ण है, इस पौधे की शारीरिक संरचना में विभेदीकरण नहीं पाया जाता। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न कि इस पौधे जो थैलोफाइटा समूह के जो जीव हैं, जो पादप हैं, इनकी शारीरिक संरचना में विभेदीकरण नहीं पाया जाता, यानी इनके शरीर को हम दो समान भागों में विभाजित नहीं कर सकते हैं। विभेदीकरण का मतलब क्या है कि इन पादप के शरीर को हम दो समान भागों में विभाजित नहीं कर सकते हैं। ठीक, पहली विशेषता ये होगी कि इनमें विभेदीकरण नहीं पाया जाता है। दूसरी विशेषता, इस वर्ग के पौधे को सामान्यतः हम क्या कहते हैं? सेवाल कहते हैं। क्योंकि थैलोफाइटा समूह के जीवों को हमने तीन कैटेगरी में बांटा था। कितनी कैटेगरी में? तीन कैटेगरी में। एक सेवाल, दूसरा था कवक और तीसरा थे आपका बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु। इन तीन कैटेगरी के अंदर हमने थैलोफाइटा को बांटा था। तो इस थैलोफाइटा वर्ग के ज्यादातर जो जीव हैं, जो ज्यादातर पौधे हैं, उनको जनरली हम सेवाल ही कहते हैं। क्या कहते हैं? एल्गी यानी कि सेवाल ही कहते हैं। अगली विशेषता, थैलोफाइटा समूह के जितने भी पादप होते हैं वो जलीय पौधे होते हैं। कौन से होते हैं? जलीय पौधे होते हैं। कौन से पौधे होते हैं? जलीय पौधे होते हैं। उदाहरण की बात करूं तो यूलोथ्रिक्स, स्पाइरोगोयरा और कारा, ये तीनों ही थेलोफाइटा समूह के जीव हैं या थेलोफाइटा समूह के पादप हैं। तो हमें यहाँ पर तीन विशेषता मुख्य रूप से ध्यान रखनी है। क्या विशेषता? इन पौधों की यानी थेलोफाइटा समूह के जो पौधे हैं उनकी शारीरिक संरचना में विभेदीकरण नहीं पाया जाता। फिर इस वर्ग के पौधे को सामान्यतः हम शैवाल कहते हैं और ये कैसे पौधे होते हैं? तो ये आपके जलीय पौधे होते हैं। और साथ ही साथ इनमें क्या नहीं लगते? इनमें कोई पुष्प नहीं लगते हैं, इनमें कोई पुष्प नहीं लगते हैं। ये बात भी आप अच्छे से नोट डाउन कर लें, इनमें कोई पुष्प नहीं लगते हैं। ठीक, तो ये विशेषता हमें अच्छे से याद हो गई होगी। विभेदीकरण नहीं पाया जाता। जनरली पौधों को शैवाल कहते हैं, ये जलीय पौधे होते हैं और अपुष्पोद्भिद यानी इनमें पुष्प नहीं लगते हैं, इनके ऊपर पुष्प नहीं आते हैं। उदाहरण की बात करो, यूलोथ्रिक्स, स्पाइरोगोयरा और कारा। स्पाइरोगोयरा कई बार परीक्षा में पूछा जाएगा, तो ये थेलोफाइटा वर्ग का सदस्य है। आगे बात करें ब्रायोफाइटा समूह के जीवों के गुण। दूसरा कौन सा वर्गीकरण है? वो है आपका ब्रायोफाइटा। कौन सा है? ब्रायोफाइटा। पहली विशेषता, ये ब्रायोफाइटा समूह के जो पौधे होते हैं वो जलीय और स्थलीय दोनों ही होते हैं। कैसे होते हैं? जलीय और स्थलीय दोनों होते हैं। जल में भी रह सकते हैं और स्थल पर भी रह सकते हैं। इस वजह से इस वर्ग को पादप वर्ग का उभयचर कहते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार परीक्षा में पूछा गया है, पादप वर्ग का उभयचर किस वर्ग के पादपों को कहा जाता है? तो ब्रायोफाइटा समूह के जो पादप हैं उनको पादप वर्ग का उभयचर कहा जाता है। उभयचर क्यों कहते हैं? क्योंकि इस वर्ग के पादप जल में भी रह सकते हैं और भूमि पर भी रह सकते हैं। ठीक, अगली विशेषता है कि यह पादप तना और पत्तों जैसी संरचना में क्या होते हैं? विभाजित होते हैं, यानी इनमें विभेदीकरण पाया जाता है। अगली विशेषता क्या है कि जो ब्रायोफाइटा समूह के पादप होते हैं उनमें पादप वो तना और पत्तियों जैसी संरचना में क्या होते हैं? विभाजित होते हैं, यानी इनमें विभेदीकरण पाया जाता है। अगली विशेषता, इसमें पादप शरीर के एक भाग से दूसरे भाग तक जल और दूसरी चीजों के संवहन यानी परिवहन के लिए विशिष्ट ऊतक नहीं पाए जाते हैं। ये विशेषता आपको याद रखनी है। इनमें विभेदीकरण तो पाया जाता है, लेकिन पादप शरीर के विभिन्न भागों में जल और अन्य पदार्थों के संवहन के लिए कोई अलग से विशिष्ट ऊतक नहीं पाए जाते हैं। ये होगी तीसरी विशेषता। उदाहरण की बात करूं जैसे मॉस यानी फ्यूनेरिया और मार्केसिया, फिर रिक्सिया, मार्केसिया और फ्यूनेरिया, ये सारे के सारे ब्रायोफाइटा समूह के पादप हैं। तो यहाँ पर आपको तीन विशेषता याद रखनी है। कितनी विशेषता? तीन विशेषता। पहली विशेषता है कि ये जलीय और स्थलीय दोनों होते हैं। दूसरी विशेषता, इनमें विभेदीकरण पाया जाता है। और तीसरी विशेषता, इनमें संवहन ऊतक नहीं पाए जाते हैं। ये तीन विशेषता आपको अच्छे से याद रखनी है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अगला है टेरिडोफाइटा समूह के जीवों के गुण। हमने थेलोफाइटा पढ़ लिया, ब्रायोफाइटा पढ़ लिया, तीसरा है टेरिडोफाइटा। कौन सा है? टेरिडोफाइटा। इसमें पौधों का जो शरीर है वो जड़, तना और पत्तियों में क्या होता है? विभाजित होता है। यानी इनमें क्या पाया जाता है? इन पादप की संरचना में विभेदीकरण पाया जाता है। पहली विशेषता क्या है? इन पादप के शरीर में विभेदीकरण पाया जाता है। दूसरी विशेषता, इनमें विभिन्न पदार्थों के संवहन के लिए संवहन ऊतक भी पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? संवहन ऊतक भी पाए जाते हैं, जिनकी मदद से पादप में जल और अन्य जो पदार्थ हैं वो एक भाग से दूसरे भाग तक क्या होते हैं? स्थानांतरित होते हैं। उदाहरण की बात करूं तो मार्सिलिया, फर्न और हॉर्सटेल। मार्सिलिया, फर्न और हॉर्सटेल, ये सब क्या है? ये सब आपके टेरिडोफाइटा समूह के पादप के उदाहरण हैं। अगली विशेषता की बात करूं तो इनमें नग्न भ्रूण पाए जाते हैं, जिन्हें क्या कहते हैं? जिन्हें हम बीजाणु कहते हैं। यानी जो भ्रूण है वो नग्न अवस्था में, खुली अवस्था में पाए जाते हैं। अगली विशेषता, इनमें जो जनन अंग होते हैं वो अप्रत्यक्ष होते हैं, वो डायरेक्टली हमें दिखाई नहीं देते। अतः इनमें बीज उत्पन्न करने की जो क्षमता है वो नहीं होती है। इनमें बीज उत्पन्न करने की क्षमता नहीं होती है। तो यहाँ पर हमने चार विशेषता पढ़ी। पहली विशेषता, इनमें विभेदीकरण पाया जाता है। दूसरी विशेषता, संवहन ऊतक भी पाए जाते हैं, नग्न भ्रूण पाए जाते हैं और इनमें बीज उत्पन्न करने की क्षमता नहीं होती है। ये चार बातें हमने पढ़ी टेरिडोफाइटा समूह की। विभेदीकरण होता है, संवहन ऊतक भी होते हैं, नग्न भ्रूण पाए जाते हैं जिन्हें बीजाणु कहते हैं, और जो जनन अंग होते हैं वो अप्रत्यक्ष होते हैं, इस वजह से इनमें बीज पैदा करने की क्षमता नहीं होती है। बात करूं उदाहरण की तो देखें मार्सिलिया और फर्न, ये दोनों ही टेरिडोफाइटा समूह के क्या हैं? पादप के उदाहरण हैं। आगे बात करें हम, वो है क्रिप्टोगेम और आपका फेनरोगेम।
तो पहले बात करते हैं हम क्रिप्टोगैम की। क्रिप्टोगैम के अंदर जो जनन अंग है वो जनन अंग कैसे होते हैं? वो जनन अंग आपके अप्रत्यक्ष होते हैं। कैसे होते हैं? अप्रत्यक्ष होते हैं, यानी कि जनन अंग अप्रत्यक्ष है, इसका मतलब इनमें बीज पैदा करने की क्षमता नहीं होती है। इस वजह से इन्हें क्या कहते हैं? इस वजह से हम इन्हें क्रिप्टोगैम कहते हैं। क्या कहते हैं? क्रिप्टोगैम कहते हैं। तो क्रिप्टोगैम कैटेगरी में हम किसको रखेंगे? थैलोफाइटा को, ब्रायोफाइटा को और टेरिडोफाइटा को, क्योंकि इनके अंदर जो जनन अंग है वो अप्रत्यक्ष होते हैं और इनमें बीज पैदा करने की क्षमता नहीं होती है। तो क्रिप्टोगैम कैटेगरी में हम तीन समूह के जीवों को या पादपों को रखेंगे, थैलोफाइटा को, ब्रायोफाइटा को और टेरिडोफाइटा को। अगला है आपका फेनरोगैम। वे पौधे जिनमें जो जनन उत्तक या जो जनन अंग है वो पूर्ण रूप से विकसित होते हैं और कैसे होते हैं? पूर्ण रूप से विभेदित होते हैं, यानी कि जनन प्रक्रिया के पश्चात इनमें बीज पैदा करने की क्षमता होती है। इस वजह से इन्हें क्या कहते हैं? इस वजह से हम इन्हें फेनरोगैम कहते हैं। क्या कहते हैं? फेनरोगैम। फेनरोगैम कैटेगरी के अंदर दो समूह के पादप हैं, एक जिम्नोस्पर्म समूह के और एक एंजियोस्पर्म समूह के। तो यहां पर हमने क्या देखा? हमने बीज पैदा करने की क्षमता के आधार पर वर्गीकरण देखा। वे जीव या वे पादप जिनमें बीज पैदा करने की क्षमता नहीं होती उन्हें हम क्रिप्टोगैम कैटेगरी में रखेंगे, और जिनमें बीज पैदा करने की क्षमता होती है उन्हें हम रखेंगे फेनरोगैम में। अब क्रिप्टोगैम में कौन कौन से हैं? थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा। फेनरोगैम कैटेगरी में कौन कौन से हैं? जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। आगे बात करें हम टेरिडोफाइटा और फेनरोगैम में अंतर क्या है? किसमें अंतर? टेरिडोफाइटा और फेनरोगैम में। देखो, टेरिडोफाइटा में बीज पैदा करने की क्षमता नहीं होती, अभी हमने देखा, क्योंकि टेरिडोफाइटा कौन सी कैटेगरी का है? ये क्रिप्टोगैम कैटेगरी का है। कौन सी कैटेगरी का है? क्रिप्टोगैम के अंदर। तो इसमें बीज पैदा करने की क्षमता नहीं होती, यानी जो जनन अंग है वो कैसे होते हैं? अप्रत्यक्ष होते हैं। उदाहरण की बात करूँ तो टेरिडोफाइटा समूह के जितने भी पादप हैं वो सब इस कैटेगरी में आएंगे। फिर बात आती है फेनरोगैम की। अभी हमने देखा फेनरोगैम के अंदर जनन प्रक्रिया के बाद बीज उत्पन्न करने की क्षमता होती है। इनमें जो जनन अंग है वो पूर्ण रूप से विकसित होते हैं। और इस कैटेगरी में कौन से समूह है? जिम्नोस्पर्म समूह के पादप और एंजियोस्पर्म समूह के पादप कौन सी कैटेगरी में है? आप, आपकी फेनरोगैम कैटेगरी में। तो ये दोनों के अंदर अंतर हो गया। फिर अगला बिंदु आपके सामने दिया हुआ है कि आखिर ये बीजाणु क्या होता है। क्या दिया हुआ है? आखिर ये बीजाणु क्या होता है। तो थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा, इनमें बीज पैदा करने की क्षमता नहीं होती है, अतः इनमें कौन सा भ्रूण पाया जाता है? नग्न भ्रूण, यानी भ्रूण है वो खुली अवस्था में पाए जाते हैं, नग्न अवस्था में पाए जाते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं? जिसे हम बीजाणु कहते हैं। जिसे हम क्या कहते हैं? बीजाणु कहते हैं। यानी नग्न भ्रूण वाले जो बीज होते हैं उन नग्न भ्रूण वाले बीजाणु को हम बीजाणु कहते हैं। नग्न भ्रूण वाले बीजों को हम क्या कहते हैं? बीजाणु कहते हैं। आगे समझ में कि थेलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा, इनमें बीज पैदा करने की क्षमता नहीं होती है, अतः इनके जो भ्रूण हैं वो कौन सी अवस्था में पाए जाते हैं? नग्न अवस्था में यानी खुली अवस्था में पाए जाते हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं? बीजाणु कहते हैं। मतलब सिंपल भाषा में कहूं तो नग्न भ्रूण वाले जो बीज होते हैं उनको हम कहते हैं बीजाणु। क्या कहते हैं? बीजाणु कहते हैं। आगे बात करें, अगला जो वर्गीकरण है वो है जिम्नोस्पर्म। कौन सा है? जिम्नोस्पर्म। अभी हमने देखा कि जो जिम्नोस्पर्म है वो दो ग्रीक शब्द, एक जिम्नो और एक स्पर्म, इनसे मिलकर बना है। जिम्नो का मतलब क्या होता है? नग्न, यानी खुली अवस्था में, और स्पर्म का मतलब क्या होता है? बीज। यानी कि इन पादपों के अंदर जो बीज हैं वो कैसे होते हैं? नग्न बीजी होते हैं। ये पादप कौन से होते हैं? नग्न बीजी पादप होते हैं। यानी जो बीज है वो नग्न अवस्था में, खुली अवस्था में बीजाणु के रूप में पाए जाते हैं। इन पादपों के अंदर जो बीज है वो नग्न अवस्था में यानी कि बीजाणु के रूप में पाए जाते हैं। ये पौधे कैसे होते हैं? बहुवर्षी, सदाबहार यानी लंबे वर्ष तक, लंबे समय तक सदाबहार और काष्ठीय, इनके अंदर लकड़ी पाई जाती है, ये काष्ठ के बने होते हैं। उदाहरण की बात करूं तो पाइनस और साइकस, ये दोनों ही नग्न बीजी यानी जिम्नोस्पर्म के उदाहरण हैं। ये पौधे कैसे होते हैं? बहुवर्षी सदाबहार यानी लंबे समय तक एक जैसी स्थिति में रहने वाले, और कैसे होते हैं? काष्ठीय, यानी कि इनकी जो संरचना है वो कठोर भाग यानी लकड़ी से बनी होती है। उदाहरण है पाइनस और साइकस, ये दोनों आपके जिम्नोस्पर्म के उदाहरण हैं। आगे बात करूं, वो है अगला वर्गीकरण आपका पांचवा वर्गीकरण है एंजियोस्पर्म। कौन सा है? एंजियोस्पर्म। तो ये दो शब्दों से मिलकर बना है, एंजियो और स्पर्मा। एंजियो का मतलब क्या होता है? ढका हुआ, और स्पर्मा का मतलब क्या होता है? बीज। यानी कि इन पौधों के जो बीज होते हैं वो फलों के अंदर ढके होते हैं। किसके अंदर ढके होते हैं? फलों के अंदर ढके होते हैं। आगे समझ में, एंजियोस्पर्म, एंजियो का मतलब होता है ढका हुआ और स्पर्म का मतलब क्या होता है? बीज। यानी कि इन पौधों के जो बीज होते हैं वो फलों के अंदर ढके होते हैं। ठीक है, इनके बीजों का जो विकास है वो कहां पर होता है? अंडाशय के अंदर होता है, जो बाद में क्या बनता है? बाद में फल बनता है। इसी वजह से इन्हें हम क्या कहते हैं? पुष्पी पादप भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पुष्पी पादप भी कहते हैं। इनमें भोजन का जो संचय है, यानी भोजन का जो भंडारण है, या तो वो बीज पत्र में होता है या फिर कहां पर होता है? भ्रूणपोष में होता है। कहां पर होता है? या तो बीज पत्रों में होता है या फिर भ्रूणपोष में होता है। और बीज पत्रों की संख्या के आधार पर एंजियोस्पर्म को हमने कितने भागों में बांटा है? दो भागों में। बीज पत्रों की संख्या के आधार पर हमने कितने भागों में बांटा है? दो भागों में। एक बीज पत्र वाले पौधों को एक बीजपत्री और दो बीज पत्र वाले पौधों को द्विबीजपत्री कहा जाता है। एक बीज पत्र वाले पौधों को एक बीजपत्री। देखो ऊपर जो चित्र में दिख रहा है, इनमें जो आपका बीज है वो कैसा होता है? एक बीजपत्री। उसका हम दो समान भागों में वर्गीकरण नहीं कर सकते। लेकिन यहां पर देखो, यहां पर जो आपका बीज होगा उसका हम दो समान भागों के अंदर क्या कर सकते हैं? वर्गीकरण कर सकते हैं। जैसा आपने चने का बीज देखा होगा, उसको हम दो समान भागों में आसानी से तोड़ सकते हैं, तो वो कौन सा होगा? आपका द्विबीजपत्री होगा। आ गया समझ में? आगे बात करूं जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में अंतर। वैसे हमने अभी देख लिया था पीछे, एक बार फिर से देख लो। जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में अंतर परीक्षा में पूछा जाता है, अच्छे से आप याद कर ले, ये वर्गीकरण कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है। देखो जिम्नोस्पर्म की पहली विशेषता जिम्नो और स्पर्म से मिलकर बना है। जिम्नो मतलब नग्न, स्पर्म मतलब बीज, यानी इनमें नग्न बीज ये उत्पन्न करते हैं। इनके जो बीज होते हैं वो खुली अवस्था में पाए जाते हैं। जबकि एंजियोस्पर्म पादप के जो बीज हैं वो फल के अंदर बीज उत्पन्न करते हैं। इनके बीज क्या होते हैं? फल के अंदर होते हैं। जिम्नोस्पर्म के जो पादप हैं ये बहुवर्षीय सदाबहार, लंबे समय तक सदाबहार रहने वाले और कैसे होते हैं? काष्ठीय, यानी कि मजबूत कठोर लकड़ी से बने होते हैं। ये कैसे होते हैं? पुष्पी पादप, ये काष्ठीय नहीं होते, इनके ऊपर पुष्प लगते हैं। इनके बीजों में बीज पत्र नहीं होते। जिम्नोस्पर्म के जो पादप है उनके बीजों में बीज पत्र नहीं होते, लेकिन एंजियोस्पर्म के जो पादप हैं उनके जो बीज है वो कैसे होते हैं? बीज पत्र वाले होते हैं। जिम्नोस्पर्म के उदाहरण है पाइनस और साइकस। वही एंजियोस्पर्म के उदाहरण है आपका पेफियोपेडिलम, ये एक बीजपत्री पादप है, और आइपोमिया, ये आपका द्विबीजपत्री पादप है। तो ये दोनों के अंदर अंतर हो गया। तो प्यारे विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हमने padap jagat को बहुत अच्छे से समझा है। किसके बारे में समझा है हमने? padap jagat क्या होता है और padap jagat का जो पांच भागों में वर्गीकरण था उस वर्गीकरण को हमने बहुत अच्छे से समझा है, जिसमें थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। इन पांचों कैटेगरी के बारे में हमने बहुत अच्छे से सीखा है। उम्मीद करता हूं आज का पूरी क्लास आपको बहुत अच्छे समझ में आई होगी। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और ये मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए आप सबको जय हिंद, जय भारत।